नमस्ते, welcome to the third day of दिल Kya Kare. ये 120 बाय 80 जो अपना बीपी होता है और 70 जो अपनी HEART RATE होती है, क्या ये इतना ही होना चाहिए? ये नंबर्स कैसे आए वो हम पहले डिस्कस करते हैं। What is blood pressure? Uh, blood pressure is the pressure exerted by the circulating blood on the walls of the vessels. मतलब अलग-अलग वेसल्स जो हैं उसमें जो दबाव पे खून उसमें घूम रहा है उसे BLOOD PRESSURE कहते हैं। Uh, वो वेन्यूल्स में, आर्टीरियोल्स में, वेन्स में, कैपिलरीज में, आर्टरीज में, सब में अलग-अलग होता है। हम जो यूजुअली मेजर करते हैं उसे आर्टीरियल BLOOD PRESSURE कहते हैं। एंड आर्टीरियल BLOOD PRESSURE का कोरिलेशन मैक्सिमम हमारे कॉम्प्लिकेशंस और लॉन्ग टर्म सर्वाइवल से है। So finally blood pressure is not bad, high blood pressure और लो BLOOD PRESSURE बुरा होता है। ये डायग्राम जो है ये, अ, 1773 लगभग 250 साल पहले, अम, अ, पहली बार BLOOD PRESSURE मेजर हुआ था एक हॉर्स की, एक घोड़े की टिबियल आर्टरी में। उसके बारे में मैं बात करता हूँ। सो, हमने देखा था HEART पंप करता है, खून भेजना पड़ता है और खून फिर से मंगवाना पड़ता है। तो हर एक इसमें अलग-अलग लेवल्स पे प्रेशर रहता है। हम जो मेजर करते हैं वो ये एओर्टिक प्रेशर जो हमारे मेजर ब्लड वेसल्स में जाता है वो मेजर करते हैं। तो आप जैसे देखेंगे कि अगर ब्लड सारी बॉडी में पहुँच रहा है तो अगर वो दबाव में पहुंचेगा तो मेजर वेसल्स तो फिर भी सस्टेन कर पाएँगे, छोटे वेसल्स शायद वो प्रेशर सस्टेन नहीं कर पाएँगे, इसीलिए कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। जो ब्लड बीट होता है वो जो एओर्टा में जाता है, ये एओर्टा में से जो BLOOD PRESSURE जा रहा है ये हमारे मेजर आर्टरीज में जाता है, हम ये वाला प्रेशर मेजर करते हैं। तो that is what we discuss की जो एओर्टा में जो ब्लड जाता है हम वो वाला प्रेशर मेजर करते हैं। ये एओर्टिक प्रेशर जो है वो हम मेजर करते हैं, जिसमें ऊपर का 100 और 140 के बीच में होता है। बेसिकली जो प्रेशर से लेफ्ट वेंट्रिकल स्क्वीज होता है और एओर्टिक वाल्व के जरिए खून को इसमें पुश करता है और जहाँ से पूरे बॉडी में पहुँचता है वो ऊपर का प्रेशर होता है। नीचे का जो प्रेशर है वो एओर्टिक वाल्व बंद होने के बाद जो ब्लड कॉलम फॉल होता है और एओर्टिक वाल्व पे टच होता है वो नीचे का प्रेशर होता है, जिसे डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। तो ये ही सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर हम HEART में मेजर करते हैं। बाकी सारे जो प्रेशर्स हैं, अ, एट्रियम के, वेंट्रिकल्स के, वो डे टू डे लाइफ में इतने सिग्निफिकेंट नहीं है, पर कुछ आईसीयू पेशेंट्स में हमें उसे भी मेजर करना पड़ता है। पर हमेशा याद रखें, अ, इसके साथ-साथ एक और इम्पोर्टेंट चीज, अ, ये भी है कि पल्मोनरी आर्टरी यानी कि जिस दबाव में खून लंग्स में पहुँच रहा है वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है और उसे मेजर करने के लिए यूजुअली टू डी एको ही करना पड़ता है या इन्वेजिव प्रोसीजर्स करने पड़ते हैं, बट कुछ कंडीशंस में वो भी इंपॉर्टेंट है। मोस्ट ऑफ द टाइम किंतु हम सिर्फ आर्टीरियल प्रेशर पे ही फोकस रखेंगे, वो ही कॉमन है, वो ही हम करते हैं। तो जैसे आपको बताया कि समझो अगर आपका ऊपर का प्रेशर जो है वो आपका ऊपर का प्रेशर 120 है, तो 120 के प्रेशर पे एओर्टा बीट हुआ, उसने ब्लड को इसमें पुश किया। तो ये जो कफ है मेरे बीपी मशीन का, अगर ये बीपी मशीन के कफ को अगर मैं 120 से ऊपर प्रेशर उसका ले जाता हूं तो ये आर्टरी दब जाएगी। तो जो पल्स या तो मैं हाथ से फील करूँगा या फिर मैं स्टेथोस्कोप से सुनूँगा, वो पल्स बंद हो जाएगी। तो जो भी प्रेशर पे वो पल्स बंद हो जाती है उसे हम सिस्टोलिक यानी कि ऊपर का प्रेशर कहते हैं। जैसे वो प्रेशर उससे थोड़ा नीचे आने लगता है तब ये आर्टरी फिर से खुल जाती है और ब्लड फ्लो रिज्यूम होता है, इसलिए हम पल्स फील कर सकते हैं या उसे सुन सकते हैं। वो हमारा सिस्टोलिक प्रेशर रहता है। एंड जहाँ पे प्रेशर इतना अच्छा हो गया कि और कम होते होते वो नीचे के प्रेशर से भी कम गिर गया, तब हार्ट बीट वापस सुनना बंद हो जाता है, उसे हम डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। इसीलिए उंगली से जब आप फील करेंगे तब आप सिर्फ सिस्टोलिक प्रेशर मेजर कर सकते हैं, डायस्टोलिक के लिए आपको स्टेथोस्कोप की जरूरत अवश्य पड़ती है। अगेन ऑटोमेटिक मशीन में कॉन्सेप्ट वही रहता है, पर इसमें ऑस्कल्टेशन यानी कि स्टेथोस्कोप से सुनने की जगह आपके कफ में ही एक सेंसर रहता है जो आपकी हार्ट बीट किस प्रेशर के ऊपर स्टॉप हो गई है और किस प्रेशर पे रिज्यूम हुई है वो मेजर कर लेता है। सो प्लीज अंडरस्टैंड दिस कि अगर आपकी पल्स रेट इररेगुलर है, अगर आपकी पल्स रेट इररेगुलर है तो आपके लिए ऑटोमेटिक मशीन बिल्कुल यूजलेस हो जाता है। पर अगर आपकी पल्स रेट रेगुलर है, जैसे कि मैक्सिमम लोगों की रेगुलर होती है, तो ऑटोमेटिक मशीन आपके लिए अच्छा है। तो बीपी मेजरमेंट कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। सिंस 1733 we knew that BP problem जब होता है तो it can cause a lot of complication, तो उसको मेजर करने के कई सारे टेक्निक ट्राई किए जाते थे, पर 1855 तक uh, बिना आर्टरी में अंदर कोई डिवाइस डाले बीपी मेजर नहीं हो पाता था। और रिवा रोची, वैन रेकलिंगहॉसन एंड फाइनली 1905 में कोरोटकॉफ, इन्होंने जो काम किया बीपी मेजरमेंट के प्रति, वो आज सवा सौ साल बाद भी बेसिक कॉन्सेप्ट बीपी मेजरमेंट का वही है। आज भी मैं मर्क्यूरी इंस्ट्रूमेंट को ज्यादा वैल्यू देता हूँ, स्प्रिंग मैनोमीटर आ गए हैं, अपने ऑसिलेटरी मेथड वाले ऑटोमेटिक मशीन्स भी आ गए हैं, but the concept remains the same what I explain to you.
So why does it happen, why does high BP happen? हमें मेजॉरिटी केसेस में नहीं पता है। इसे हम इडियोपैथिक या फिर प्राइमरी हाइपरटेंशन कहते हैं, जिसमें हमें कॉज नहीं पता है। मोस्टली एजिंग के कारण या आर्टरी स्टिफ हो रही है या कोई जेनेटिक इनहेरिटेड फैक्टर्स हैं या पॉइंट म्यूटेशन के फैक्टर्स हैं, उसके कारण बीपी हो रहा है। मेजॉरिटी केसेस में हमें नहीं पता होता। कुछ केसेस में किडनी की प्रॉब्लम्स के कारण, थायराइड के कारण, डायबिटीज के कारण, हार्मोन में कुछ फ्लक्चुएशंस होते हैं, एड्रिनल ग्लैंड में प्रॉब्लम्स होते हैं, उनके कारण जो बीपी होता है उसे हम सेकेंडरी हाइपरटेंशन कहते हैं। लेकिन मेजॉरिटी जो है वो प्राइमरी हाइपरटेंशन रहता है। तो हम ये बीपी पहले मेजर कैसे करना, what are the good practices to measure the BP? आप जब बीपी मेजर करते हैं, एक सिटिंग में एक रीडिंग पे बीपी है या नहीं है डायग्नोज करना मुश्किल है। अलग-अलग टाइम पे कीजिए, फ्रीक्वेंटली कीजिए, जैसे आपको डॉक्टर बताते हैं वैसे आप चेक कीजिए कि आप एक रीडिंग ये हफ्ते शाम की लेना, अगले हफ्ते मॉर्निंग की लेना। एक्सरसाइज के रिलेशन से, स्ट्रेस के रिलेशन से, आप बहुत ही चिंतित हैं, बहुत ही खुश हैं, खाने के मील्स के आसपास, आपने खाने के टाइमिंग के आसपास जो आप दवाइयां ले रहे हैं, कुछ दवाइयां होती है जिसके साइड इफेक्ट्स होते हैं, वो दवाइयों के कारण भी बीपी फ्लक्चुएट होता है। हम दवाई के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं एक अभी आपको बताना चाहता हूं कि ये डीकोल्ड टोटल, सिनारेस्ट, वाइकोरिल, ये सबको गवर्नमेंट क्यों एडवर्टाइज करने देती है मुझे नहीं पता, क्योंकि इनमें सूडो एफेड्रिन या फिनाइल एफ्रिन करके मेडिसिन रहता है जिससे पल्स भी बढ़ती है, बीपी भी बढ़ता है। तो अगर आपको हार्ट की प्रॉब्लम है तो आपके डॉक्टर को पूछे बिना ये ओवर द काउंटर ड्रग्स आप ना लें। और ऑट्रिविन करके जो नेजल स्प्रे है, ऑक्सीमेटाजोलिन ड्रग उसमें है, वो भी कई बार बीपी शूटअप कर सकता है। So please be careful about that. BP measure करने के पहले कम से कम आधे घंटे तक आपको स्मोकिंग नहीं करना। अगर आप स्मोकिंग ना ही करें वही बेटर है <laughs> पर बीपी मेजर के टाइम के आधे घंटे पहले में आपको चाय कॉफी नहीं पीनी चाहिए, ज्यादा हैवी मील नहीं होना चाहिए, एकदम स्ट्रेन्यूअस एक्टिविटी मेंटल या फिजिकल कोई भी तरह का प्रेशर बीपी चेक करने के चंद मिनट पहले तक नहीं होना चाहिए। यूरिन जाके आइए, मतलब ब्लैडर एम्प्टी कर दीजिए, क्योंकि कभी-कभी ब्लैडर फुल रहता है या प्रेशर आ रहा है तो भी बीपी बढ़ने की संभावना है। और चाहे कितना भी लेट है डॉक्टर आपको मिलने में, आपको कितना भी स्ट्रेस हो रहा है कि मेरा रीडिंग क्या आएगा, ट्राई करें कि 2-3 मिनट पहले आप रिलैक्स हो जाएं, क्योंकि मैंने जैसे प्रीवियस स्लाइड में समझाया है कि स्ट्रेस के कारण भी बीपी बढ़ता है, तो मेरा बीपी क्या आएगा उसकी चिंता करके बीपी बढ़ने की संभावना रहती है, तो थोड़ा रिलैक्स हो जाए।
फिर एक बार कफ देख लें कि आपका ये कफ का साइज जो है वो आपको सूटेबल है या नहीं, because a lot of people या तो कफ टू लार्ज या टू स्मॉल होता है विच इज नॉट अप्रोप्रिएट, तो आपको वो कफ साइज मैच हो रहा है या नहीं, उसकी विड्थ आपके आर्म पे मैच हो रही है या नहीं, वो देख लीजिए। बीपी मेजर करते वक्त बात ना करें, कंफर्टेबली बैठें, अपने एल्बो को या तो टेबल पे सपोर्ट करें या फिर अगर डॉक्टर कहते हैं तो उसे ओपन पूरा एक्सटेंड करके रखें। मुट्ठी बंद करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए उसमें कोई रिलेशन नहीं है। एक्चुअली मुट्ठी बंद करने का कॉन्सेप्ट कुछ अलग ही था, पर अभी most of the times you don't need to do that. Cloth bunch नहीं होना चाहिए। अगर आप, अगर आपने स्लीवलेस पहना है तो बहुत ही अच्छा है, पर अगर स्लीव वाला है तो अगर पतला कपड़ा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर स्वेटर वगैरह है तो निकालना जरूरी है। यहाँ पे ये कपड़ा बंचअप हो गया है तो इसके ऊपर आप कफ ना डालें ऊँचा कर करके कपड़े को, इनफैक्ट स्ट्रेट कर दीजिए। अगर पतला कपड़ा है तो उसके अराउंड भी कफ अगर चला गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बीपी के बाद तीन रीडिंग्स आपको लेनी है अगर ऑटोमेटिक डिवाइस पे आप ले रहे हैं। पहली रीडिंग को रिजेक्ट कर दीजिए और दूसरी दो रीडिंग का एवरेज ले लीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर पहला रीडिंग एक सौ चौंतीस अस्सी है तो ये रिजेक्ट कर दिया मैंने। सेकंड रीडिंग और थर्ड रीडिंग का आपको बीपी का एवरेज लेना है जो एक सौ पच्चीस बाय पिचासी है। एवरेज बीपी जो है उसका ये हो गया, ये दो रीडिंग का, बस ये सिंपल है। पर अभी ये अच्छा है, बुरा है, ज्यादा है, कम है, इसकी चिंता आप ना करें, उसकी चिंता आप हम पे छोड़ें। सो, जैसे कि आप इसमें वीडियो में देख सकते हैं, इसकी आर्टरी का जो अप्रोक्सीमेट साइट है वहाँ पे हमने ट्यूब को अंदर की तरफ और नीचे की तरफ ऐसे अटैच किया है। फिर हमने मेजरमेंट बीपी का लेना स्टार्ट कर दिया है। पहला रीडिंग जो भी आएगा वो हम उसे रिजेक्ट कर देंगे। कफ को निकाले बिना सेकंड रीडिंग आप स्टार्ट कर दीजिए। पेशेंट को कंफर्टेबल रखिए, बट बातें नहीं करनी है, जो भी हमने डिस्कस किया वो। थर्ड रीडिंग आप फिर से ले लीजिए और सेकंड और थर्ड रीडिंग का आप एवरेज निकाल दीजिए। मशीन पे सिस्टोलिक यानी ऊपर का बीपी, डायस्टोलिक यानी नीचे का बीपी और कुछ मशीन्स में पल्स भी होती है। टाइमिंग के साथ आप रिकॉर्ड कीजिए कि कितने बजे हमने ये रीडिंग लिया है। सो, यही गुड बीपी मेजरमेंट प्रैक्टिस, ये उसका एक summary है। We just discuss this already. BP कितना होना चाहिए? सो यूजुअली बहुत ही अलग-अलग प्रकार के डिस्कशंस आते हैं।
मेरा आपसे ये कहना है कि बीपी इंडिविजुअलाइज होना चाहिए। हर एक की एज और वेट के हिसाब से उनका बीपी रहता है। कितनी सारी लेडीज मेरे क्लिनिक में आती हैं जिनका बीपी 160, 90, 50 रहता है। कितने सारे जेंट्स मेरे क्लिनिक में आते हैं जो थोड़े हैवी साइज हैं तो उनका नॉर्मली बीपी 130, 90 रहता है। So don't worry about that. मेरे, मेरा कहना यह है कि आपका एवरेज बेजल बीपी अगर आपको पता है तो उसमें से कितना आगे गया तो इंपॉर्टेंट है। ये सारे चार्ट्स बहुत अच्छे हैं कि अगर आपका कहीं पे भी 130 90 ये बीपी की रेंज में अगर आप आ गए हैं, मतलब डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो आपको करने की जरूरत है। I completely agree with that. किंतु अगर वो 100 बाई 60 वाली लेडी 130 90 लेके आई है तो उनका तो बीपी 30 पॉइंट्स बढ़ा है, पर मेरा प्रेशर 120 80 है और मेरा 130, अ, 90 गया है तो सिर्फ 10 पॉइंट बढ़ा है, तो उसमें इतनी चिंता की बात नहीं है। तो आपका बेजल बीपी एवरेज, आपका इंडिविजुअलाइज बीपी क्या है वो अगर आपको पता रहेगा तो over a period of every 6 months 1 year जब आप चेक करेंगे you will get a better idea. But अगर 130 90 टच हो गया है तो इट्स टाइम टू इंटरवीन, और इसके ऊपर अगर बीपी जा रहा है तो it's time to start medication without hesitation at all. Again what I said, अलग-अलग एसोसिएशन, यूरोपियन एसोसिएशन और अमेरिकन एसोसिएशन का वही है कहना कि किसे हम हाई नॉर्मल या फिर बॉर्डर लाइन बीपी कहेंगे या किसे हम स्टेज 1 कहेंगे। पॉइंट इज, अगर आप यहाँ पे आ गए हैं, अगर आपका बीपी, आपका जो बेस बीपी था 2 साल पहले, 3 साल पहले, उससे अगर 30 पॉइंट ऊपर चला गया है तो definitely you need to look into it. Another very important thing is आपकी एज क्या है, क्योंकि एक 80 ईयर ओल्ड का बीपी 120 80 तो मैं रख ही नहीं सकता, उसमें तो उनकी तबीयत और खराब हो जाएगी। तो एक बहुत ही रफ तरीका है ये समझने का कि आपकी जो भी एज है उसमें आप 75 ऐड कर दीजिए, वो आई थिंक आपके ऊपर के बीपी का अच्छा टारगेट कहला जाता है। सो, मेरे ग्रैंडफादर 90 इयर्स ओल्ड हैं, तो उनमें अगर 160 भी बीपी रहता है तो हम पैनिक नहीं होते। बट मेरे फादर 50 इयर्स ओल्ड हैं, तो अगर उनका 130 बीपी टच हो रहा है, दैट मीन्स आपको इंटरवीन करना जरूरी है। This is the simple way of looking at it. In general males में बीपी फीमेल से थोड़ा ज्यादा रहता है। इन जनरल जैसे एज बढ़ते जाती है, आर्टरी स्टिफ होते जाती है, बीपी बढ़ते जाता है। So in conclusion, systolic blood pressure जो अपना ऊपरी रहता है वो 110 या 130 के बीच में होना चाहिए, पर आपके एज और वेट के हिसाब से वो चेंज होगा। नीचे का बीपी 80 प्लस माइनस 10 यानी, अ, 70 और 90 के बीच में रह सकता है। आपके एज, वेट और एवरेज के हिसाब से आप उसे देखें।
पल्स रेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पल्स रेट क्या होता है? पल्स रेट यानी कि जितनी बार एक मिनट में आपका हार्ट बीट होता है उसे पल्स रेट कहते हैं। पल्स रेट 60 से पचासी के बीच में नॉर्मल रहती है। आप जितना एक्सरसाइज करेंगे उतनी आपकी पल्स बेहतर होगी, क्योंकि ना सिर्फ बीपी घटेगा पर पल्स भी घटेगी। जैसे हमने कल डिस्कस किया था, हार्ट को अपने आप को काम करने के लिए भी तो खून चाहिए, तो वो जितना कम बीट करके पूरी तरह काम करेगा वो बेहतर है। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, मुझे 10 किलो सामान अगले रूम में रखना है, तो या तो मैं एक एक किलो 10 बार लेके जाऊं या फिर मैं 2 किलो 5 बार में लेके आ जाऊं। तो मेरा आना जाना जो 10 बार हुआ उसमें एनर्जी ज्यादा गई मेरी। तो अगर कम बीट्स में पूरी तरह हार्ट पंप होके अपना काम कर सकता है तो वो बेटर है। यही अपने जो एथलीट्स रहते हैं, जो अफ्रीकन रनर्स वगैरह रहते हैं, उनका तो HEART RATE लगभग 50 जितना भी एवरेज रहता है। जो YOGA ज्यादा करते हैं, जो लाइफ लॉन्ग फिट रहे हैं, उनकी आप एवरेज पल्स देखेंगे हमेशा नॉर्मल रहेगी। और जो चिंतित स्वभाव के हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, काफी उन पे प्रेशर रहता है, उनकी पल्स हमेशा थोड़ी हाई रहेगी। पल्मोनरी हाइपरटेंशन मैंने डिस्कस किया था, वो फेफड़ों का प्रेशर है। तो सिम्टम्स क्या होते हैं, इसमें सबसे जरूरी स्टेटमेंट यही है कि बीपी के कोई भी चिन्ह नहीं होते हैं, बीपी के कोई सिम्टम्स इनिशियली नहीं होते हैं। 85% लोगों को पता नहीं चलेगा। मुझे हमेशा होता है बीपी चेक किया पर मुझे तो कुछ महसूस नहीं हो रहा doctor. That is the whole point, ये चोर बीमारी है, इसमें आपको कुछ महसूस नहीं होगा। कुछ पेशेंट को सर भारी हो जाना, ड्राउजीनेस होना, फटीग जैसा लगना, थकान लगना, वो सिम्टम्स कुछ पेशेंट्स में हो सकते हैं। अगर आपको कॉम्प्लिकेशंस ऑलरेडी हो गए हैं, जैसे सूजन आने लग गई है, चेस्ट पेन होने लग गया है, सांस भरने लग गई है, एक्टिविटी रेट कम हो गया, मतलब हम ऑलरेडी एडवांस बीपी के स्टेज पे पहुँच गए, मतलब गाड़ी काफी आगे जा चुकी है। So don't wait for symptoms, manage initially ताकि सिम्टम्स तक बात पहुँचे ही नहीं। अब फाइनली BLOOD PRESSURE क्यों कंट्रोल करना? बीपी कंट्रोल करने से आपके HEART ATTACK का रिस्क 1/4 कम हो जाता है एंड 50% लगभग स्ट्रोक और HEART FAILURE का तो रिस्क आपका आधा हो जाता है। तो हार्ट बीपी के कारण जो भी कॉम्प्लिकेशंस हैं वो आपके काफी कम हो जाते हैं, इसीलिए बीपी कंट्रोल करना है। सो, जैसे आर्टरी स्टिफ होते जाती है तो जो एओर्टा जिसका हम ये डायरेक्टली जो हम ब्रेकियल आर्टरी में मेजर करते हैं या फीमोरल में या पैर में, कहीं पे भी एंकल ब्रेकियल इंडेक्स वगैरह भी कर सकते हैं। RISK FACTORS के कारण आर्टरी स्टिफ हो जाती है।
और इसके कारण बीपी बढ़ने लगता है, जिसके कारण जहां जहां पे मेजर वेसल्स जंक्शन है वहां पे प्रॉब्लम होने लगती है। ब्रेन में स्ट्रोक की संभावना, लैक्यूनर इन्फार्क्ट्स होने लग जाते हैं, माइक्रो ब्लीड्स होते हैं। तो आप देखेंगे कि जिनका हाई बीपी रहा है सारी जिंदगी, उनके डिसीजन मेकिंग थोड़े टफ हो जाते हैं, मूवमेंट स्लो होने की संभावना, पैरालिसिस होने की संभावना, हार्ट के तो सारे प्रॉब्लम्स हमने कल डिस्कस किए थे, किडनी में प्रॉब्लम्स होने की संभावना। उसके साथ साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट है आंखों में, ये जो आंखों का पर्दा होता है उसमें माइक्रोवैस्कुलर कॉम्प्लिकेशंस के कारण अगर बीपी बढ़ जाता है तो पर्दे में तकलीफ हो जाती है, यूरिन में प्रोटीन जाने लग जाता है। So there are multiple complications of uncontrolled pressure. So blood pressure को एक अच्छे आपके एज, आपकी बाकी कोमॉर्बिडिटीज, आपके वजन के हिसाब से एक अच्छे रेंज में मैनेज करना जरूरी है। कॉम्प्लिकेशंस हमने कल ही बात की थी, HEART ATTACK, FAILURE होना, ब्रेन में सर्कुलेशन कम होने के कारण, हाई बीपी के कारण आईसी ब्लीड हो जाना या आथेरोस्क्लेरोसिस के क्लॉट्स के कारण ये इस तरह का एक लैकुनर इन्फार्क्ट हो जाना, उससे स्ट्रोक हो सकता है, ब्रेन स्ट्रोक हुआ तो जो part of the brain affect हुआ वो आपको सिम्टम्स हो सकते हैं, पैरालिसिस हो सकता है, फेशियल पैरालिसिस हो सकता है, पॉलिसी हो सकता है, कई सारी चीजें। आंखों के पर्दों की तकलीफ होना, किडनी खराब होना, ये सारी बीपी की प्रॉब्लम्स है। अब मैंने जैसे पहले ही दिन कहा था, आप एज, जेंडर, रेस और फैमिली हिस्ट्री के बारे में तो कुछ नहीं कर सकते, पर अगर आपको पता है कि आप वल्नरेबल हैं तो इन सारी चीजों पे आप ध्यान दे सकते हैं and you can bring your BP back. इसमें सबसे जरूरी इंटरवेंशन जो है वो है सॉल्ट। सॉल्ट का जो रोल है वो हम कतई अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। उसके बारे में रविवार को डॉक्टर विनोद मेहता आपको थोड़ा और बताएंगे। मुझे BLOOD PRESSURE है तो मैं क्या कर सकता हूं अब? Modify your life as best as you can. Meditation कीजिए, जितना हो सके स्ट्रेस कम कीजिए। वो इतना अहम, इतना इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि मैंने कई लोगों को देखा है सिर्फ लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन और मेडिटेशन से ही उन्होंने अपना बीपी कंट्रोल कर दिया है। जो भी चीजें हैं वो मॉडरेशन में लीजिए, यानी कि नाप तोल के लीजिए, चाहे वो खाना हो, पानी हो, अल्कोहल हो, इमोशंस हो, मूवी हो, मोबाइल हो, हर चीज को मॉडरेशन में लीजिए। एंड फाइनली अगर इन तीन टेक्निक से भी हम हमारा बीपी नहीं कंट्रोल कर पा रहे तो मेडिसिन लीजिए। So modification, meditation, moderation and medication, this is the way to control your blood pressure.
कल हम CHOLESTEROL के बारे में बात करेंगे। CHOLESTEROL के बारे में बहुत सारी गलतफहमियाँ हैं, वो मैं कल क्लियर करूँगा, क्योंकि लास्ट दो दिन से मैं जो भी बात किए जा रहा हूँ आपको तो लग ही रहा होगा कि ये आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, आर्थेरोस्क्लेरोसिस इतनी बार दोहराया है, उसके वजह से बीपी होता है और बीपी के वजह से सारी चीजें होती है। तो ये आर्थेरोस्क्लेरोसिस होता क्या है, हम इसके बारे में कल बात करेंगे। Thank you.